नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं बीटाडीन वजाइनल पेसरीज के बारे में। तो ये जो मेडिकेशन है वो खासकर महिलाओं के अंदर जो वाइट डिस्चार्ज का जो प्रॉब्लम होता है कि वजाइना से वाइट डिस्चार्ज आता है कि जिसको हम ल्यूकोरिया भी कहते हैं, या फिर ऐसे कंडीशंस के जिसको हम कहते हैं कि योनि से सफ़ेद पानी आना, तो ये कंडीशंस को ठीक करने के लिए ये दवाई को जो है वो यूज़ की जाती है। तो उसके बारे में डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर में कि जानेंगे कि किस तरह से ये मेडिकेशन जो अपना काम करती है, फिर कैसे आप उसको सही उपयोग कर सकते हैं और उसके साइड इफेक्ट्स वगैरह क्या हो सकते हैं। तो डिटेल में जानते हैं बीटाडीन वजाइनल पेसरीज के बारे में कि जो वजाइनल इन्फेक्शंस को ठीक करता है, वजाइना के अंदर समझे कि इंजरीज हुई है तो उसको भी ठीक करने के लिए काफ़ी यूजफुल साबित होता है। साथ ही साथ मतलब कि रेडनेस हो चुकी है वजाइना के अंदर, इचिंग वगैरह है, तो सभी को ठीक करने के लिए ये बीटाडीन वजाइनल पेसरीज जो है वो यूज़ की जाती है। तो जानते हैं उसके बारे में डिटेल में। तो ऐसे ही समझे कि आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप पर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं बीटाडीन वजाइनल पेसरीज के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन की जिसको हम एंटीसेप्टिक या फिर डिसइंफेक्टेंट एजेंट कहते हैं, और ये मेडिकेशंस का जो ब्रांड नेम है वो है बीटाडीन है। और जो सॉल्ट कंटेंट की हम बात करें तो वो है पोविडोन आयोडीन के जो 200 मिलीग्राम जितना ये पेसरी के अंदर जो है वो प्रेजेंट होता है। मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो विन मेडिकेयर प्राइवेट लिमिटेड जो है उसका मैन्युफैक्चर है, और उसका बेसिक पॉपुलर यूज हम देखें तो वो है वजाइनल इन्फेक्शंस को ये ठीक करता है। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि चाहे वजाइनल इन्फेक्शंस किसी भी तरह से हुआ है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि समझे कि वजाइनल इन्फेक्शंस किसी को हुआ है फूक के कारण, तो ये मेडिकेशन जो है वो अपनी फंगिसाइडल एक्शंस देती है, मतलब कि एंटी फंगल एक्टिविटी देती है। फिर किसी को बैक्टीरिया के कारण समझे कि इन्फेक्शंस हुआ है तो बैक्टीरिसाइडल एक्शन देता है। और पैरासाइट जैसे कि ट्राइकोमोनियासिस के कारण आपको हो रहा है प्रॉब्लम, तो ट्राइकोमोनासिडल एक्शंस भी ये मेडिकेशन जो है वो आपको देती है। तो मतलब कि कोई रीजन पता नहीं है वजाइनल इन्फेक्शन होने का या फिर वाइट डिस्चार्ज आने का, तो ऐसे कंडीशन में ये मेडिकेशन जो है वो काफी बेस्ट ऑप्शन रहती है। और ये जो है वो जितने भी अलग अलग सिम्टम्स होते हैं वजाइनल इन्फेक्शंस के, वो ये बीटाडीन वजाइनल पेसरीज जो है वो ठीक करती है। तो उसके बेसिक यूज अब यहाँ पे हम अच्छे से समझते हैं। तो सबसे पहले जो वजाइनल इन्फेक्शंस है, कितने भी टाइप के जो अलग अलग वजाइनल इन्फेक्शंस होते हैं सभी में ये मेडिकेशन जो है वो यूजफुल साबित होते हैं। जैसे कि ट्राइकोमोनियासिस की कंडीशन है, वुल्वो वजाइनाइटिस की कंडीशन, मतलब कि वजाइना और वुल्वा दोनों एरिया में जो है वो सूजन हो चुकी है, वहाँ पे आपको काफ़ी दर्द हो रहा है। साथ ही साथ वजाइना में से जो है वो वाइट डिस्चार्ज आ रहा है कि जिसको हम कह रहे हैं कि सफ़ेद पानी आ रहा है, या फिर जो एसटीडी की जो हम कंडीशंस कहते हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस या फिर सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीजेस की जो कंडीशन है, वजाइनल डिस्चार्ज आ रहा है, जेनिटल इचिंग मतलब कि वजाइना या फिर वुल्वा के एरिया में आपको काफ़ी ज़्यादा खुजली हो रही है, या फिर यूरिन पास करने के दौरान जो है वो आपको काफ़ी जलन हो रही है कि जिसको पेनफुल यूरिनेशन के हम सिम्टम्स कहते हैं। तो ये सभी कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए बीटाडीन वजाइनल पेसरीज जो है वो यूज की जाती है। तब उसके लेबल की अच्छे से हम स्टडी करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ब्लिस्टर होता है उसका जो स्ट्रिप पैकिंग जो आती है उसमें दोनों लैंग्वेज में मेडिकेशंस की डिटेल जो है वो लिखी हुई है। बीटाडीन हिंदी में भी है एज वेल एज इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। फिर यहाँ पे विन मेडिकेयर प्राइवेट लिमिटेड की इंफॉर्मेशन जो है वो दी हुई है। साथों साथ जो पैकिंग होता है उसके साथ जो है वो आपको जो है वो एप्लीकेटर दिया जाता है कि जिसको यूज़ करके जो है वो आप वजाइनल जो पेसरी है उसको वजाइना के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं अच्छे से। फिर यहाँ पे लिखा है कि एक पेसरी के अंदर जो पोविडोन आयोडीन जो है वो 200 मिलीग्राम जितना जो है वो प्रेजेंट होता है और अवेलेबल आयोडीन जो है उसके अंदर होता है अराउंड 20 मिलीग्राम जितना। फिर यहाँ पे स्टोरेज कंडीशंस लिखी हुई है कि स्टोरेज आपको करना है 30 डिग्री या फिर उसके कम टेम्परेचर से। जब भी स्टोरेज करो तो ध्यान ये रखना कि टेम्परेचर 30 डिग्री से ज़्यादा ना हो और लाइट एंड मॉइस्चर से आपको जो है वो ये मेडिकेशन को अच्छे से जो है वो प्रिवेंट करनी है। तो ये खास आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे उसकी एक्शंस भी लिखी हुई है कि बैक्टीरिसाइडल, ट्राइकोमोनेसिडल एंड फंगिसिडल जो तीनों टाइप की जो उसकी इफेक्ट है वो यहाँ पे लेबल के ऊपर भी लिखी हुई है। तो इस तरह से जो वजाइना में से जो वाइट डिस्चार्ज आता है या फिर ये जो आप देखो ये कंडीशंस किस तरह से सफ़ेद पानी जैसा है या फिर जैसे पनीर जैसा कुछ वजाइना में से निकल रहा है और वो काफ़ी बदबूदार है, उसके स्मेल भी काफ़ी जो है वो ख़राब आ रही है, तो उस दौरान ये जो है वो मेडिकेशंस आपके लिए काफ़ी इफेक्टिव जो है वो साबित हो सकती है। तो अब बात करते हैं उसके डोज के बारे में। तो ये जो मेडिकेशन है उसके अंदर जो दवाई है वो है 200 मिलीग्राम रहती है। तो उसके डोज की हम बात करें तो वो रहता है 200 से लेकर 400 मिलीग्राम जितना मेडिकेशंस रहता है पर डे। मतलब कि आप एक या फिर दो पेसरीज को वजाइना के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं। मतलब कि पेशेंट जो है वो एक मतलब कि सुबह भी इंसर्ट कर सकता है और एक रात को भी इंसर्ट कर सकता है। इस तरह से दिन में दो बार या फिर दिन में एक ही बार भी आप यूज कर सकते हैं।
तो एक या दो पेस्ट्रीज को आपको इंसर्ट करनी होती है पूरा दिन के अंदर, और मैक्सिमम जो उसका जो कोर्स रहता है वो पंद्रह दिन का कोर्स रहता है कि जब भी आपको इन्फेक्शन हुआ है तो दस से पंद्रह दिन तक आपको जो है वो खासकर इसको यूज़ करनी होती है कि जिससे आपका इन्फेक्शन जो है वो अच्छे से ठीक हो जाता है। अब बात करते हैं उसके वर्किंग की कि ये मेडिकेशन अपना काम कैसे करती है। तो ये जो मेडिकेशन की जो एक्शन है वो है एंटीसेप्टिक एक्शन। तो एंटीसेप्टिक एक्शन जो हमें मिलती है वो मिलती है आयोडीन के कारण। तो ये क्या करता है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है कि चाहे फूग है, कोई पैरासाइट है या फिर कोई आपको बैक्टीरिया के कारण जो इन्फेक्शन हुआ है, तो उनको ये मेडिकेशन जो है वो किल कर देती है। और उसके अंदर से जो आयोडीन जो स्लोली रिलीज होता है वो आयोडीन क्या करता है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को इनहिबिट कर देता है और उनको मार देता है, कि जिसके कारण क्या होता है कि आपका इन्फेक्शन जो है वो अच्छे से ठीक हो जाता है और आपको जो है वो जो सिम्टम्स थे वजाइनल इन्फेक्शन से उसमें से राहत मिलती है और आपका इन्फेक्शन जो है वो अच्छे से ठीक हो जाता है। साइड इफेक्ट्स की हम बात करें तो सब कुछ माइनर साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि एप्लीकेशन साइट पे रिएक्शन होना, मतलब कि जब भी आप इसको वजाइना में इंसर्ट करते हैं तो कुछ लोगों को बर्निंग जैसा फील हो सकता है, इरिटेशन फील हो सकता है, इचिंग या फिर रेडनेस जैसा फील होना। पर ये समझो कि टेम्पररी है, दो पाँच मिनट के लिए या फिर ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट के लिए हो रहा है तो that is better. But समझो कि लंबे समय तक आपको प्रॉब्लम हो रही है तो मान लो कि आपको ये मेडिकेशन सूट नहीं हो रही है तो आपको तुरंत जो है वो ये मेडिकेशन जो है वो लेना बंद कर देना चाहिए और आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को इन्फॉर्म करके दूसरा सेफ अल्टरनेटिव मेडिकेशन जो है वो लेनी चाहिए। फिर समझो कि कोई एलर्जिक रिएक्शंस हो रहे हैं आपके शरीर के ऊपर ये मेडिकेशंस को लेने के बाद, तो तुरंत लेना उसको बंद कर देना चाहिए। तो ये खास ध्यान रखना है कि कुछ लोगों को एप्लीकेशन साइड रिएक्शंस जो है वो देखने को मिलते हैं, तो वो लोग तुरंत ही ये मेडिकेशन को लेना जो है वो बंद कर देते हैं। वार्निंग्स की हम बात करें तो सबसे पहले ध्यान ये रखना है कि अगर आपको पोविडोन आयोडीन की एलर्जी है या फिर आपको आयोडीन की एलर्जी है तो तुरंत ये मेडिकेशंस को लेना बंद कर दे या फिर इसको यूज ही ना करें। सेकंड, अगर कोई भी टाइप की हाइपर सेंसिटिविटी या फिर एलर्जिक रिएक्शंस हो जाती है तो तुरंत ये बीटाडीन वजाइनल पेस्ट्रीज को लेना जो है वो आप बंद कर दें। फिर एक खास इंपॉर्टेंट सूचना ये है यहाँ पे वार्निंग कि आप प्रेगनेंसी में उसको कभी भी यूज़ ना करें। प्रेगनेंसी में ये यूज़ करना जो है वो अनसेफ है। तो अगर आपको प्रेगनेंसी में किसी भी तरह का वजाइनल इन्फेक्शन होता है तो आपके गायनेकोलॉजिस्ट की जरूर से सलाह लें और कोई सेफ मेडिकेशन जैसे कि हिमालय we jail वगैरह है या फिर क्लोट्राइमाजोल के जो जेल्स आती है या फिर जो टैबलेट्स आती है वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो बीटाडीन वजाइनल पेसरीज के ये खास ध्यान ये रखना है कि प्रेगनेंसी में आप यूज़ ना करें या फिर जो ब्रेस्ट फीडिंग के पीरियड के दौरान भी आपको उसको यूज़ नहीं करनी चाहिए। सेकंड प्रॉब्लम ये होता है कि अगर कोई प्रेगनेंसी में यूज़ कर लेता है तो प्रॉब्लम ये होता है कि थायराइड डिसफंक्शन का प्रॉब्लम हो सकता है, जो प्रॉब्लम स्पेशली होता है बेबीज़ के अंदर कि जो फीटस डेवलप हो रहा है या फिर जो न्यू बॉर्न है उसके अंदर हाइपोथायरॉयडिज्म या फिर गोइटर का आ, मसला जो है वो हो सकता है। तो ये खास आपको ध्यान रखना है कि प्रेगनेंसी में आप उसको गलती से भी यूज़ ना करें। तो ये सब प्रॉपर इंफॉर्मेशन है बीटाडीन वजाइनल पेसरीज के बारे में। तो ऐसे ही समझे कि आपको सीखना है डिटेल में किसी भी दवाई के बारे में या फिर कंसल्टेशन लेना है तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे, या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.